हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं Dragon Ball Super 2 के बारे में। आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ Dragon Ball Super 2 episode number 6 का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो क्या आज चैप्टर में क्या हुआ था, लास्ट टाइम हम सभी ने देखा था गोकू एंड वेजिटा के सामने था मोरो। इस पर गोकू एंड वेजिटा को पता पड़ जाता है इस पर जो उनका एनिमी है वो काफी बुड्ढा है एंड उसकी जो की है वो बैटल वाली नहीं है। मोरो स्टार्टिंग से ही अपनी दरिंदगी दिखाने लगता है। वहां पर एक नमीकियन बच्चा होता है, मोरो उसको अपनी गिरफ्त में लेता है एंड उसकी लाइफ एनर्जी एब्सॉर्ब करने ही वाला होता है कि वेजिटा बीच में आता है एंड उस नमीकियन बच्चे की जान बचा लेता है। वेजिटा बताता है कि नमीकियंस के साथ उसकी काफी बुरी हिस्ट्री रही है, उसने बिना बात के नमीकियंस को नुकसान पहुंचाया है, इसी वजह से वो अभी एक भी नमीकियन की जान नहीं जाने देगा। Then वो गोकू को बोलता है कैकरॉट, इससे मुझे निपटने दे। Then Vegeta super Saiyan में ट्रांसफॉर्म होने के बाद सीधा चार्ज कर देता है मोरो पे। मोरो के पास इतनी पावर तो होती है कि वो सुपर सायन वेजिटा के अटैक्स को डॉज कर सके एंड उससे अच्छे से फाइट कर सके। बट जैसे ही वेजिटा सुपर सायन गॉड में ट्रांसफॉर्म होता है तो मोरो हेल्पलेस हो जाता है, because मोरो के पास इतनी पावर नहीं होती, इतना बैटल की नहीं होता कि वो सुपर सायन गॉड वेजिटा से फाइट कर सके। Then last में हम सभी को पता पड़ता है मोरो ने कभी अपना एक्चुअल मैजिक यूज नहीं किया था वेजिटा के अगेंस्ट एंड आज के एपिसोड में मोरो अपना एक्चुअल मैजिक यूज करेगा वेजिटा के अगेंस्ट। अभी गाइस एपिसोड नंबर 6 स्टार्ट होता है ऑब्वियसली प्लेनेट नेमेक से। सुपर सायन गॉड वेजिटा के सामने होता है मोरो। वेजिटा को यहाँ पर काइंड ऑफ सरप्राइज होता है कि मोरो ने कभी अपना एक्चुअल मैजिक यूज नहीं किया था। वेजिटा बोलता है क्या कहा तूने, मतलब तू अपनी पावर्स छुपा रहा था। गोकू कहता है हमने सुना है तू लाइफ फोर्स अब्सॉर्ब करता है। मोरो हंस के रिप्लाई करता है ओ तो तू इसकी तरह एरोगेंट नहीं है, ये सेम टेक्निक होने वाली है, बस इसकी एप्लीकेशन अलग होगी। बेसिकली गाइस यहाँ पर मोरो कह रहा है कि अभी उसने जो टेक्निक यूज करी थी वही सेम टेक्निक यूज करेगा, बट जिस बेस पे वो टेक्निक को यूज कर रहा है वो एप्लीकेशन अलग होगी। फ्रीजा का सोल्जर इस बैटल को देख रहा था, वो बोलता है क्या मोरो वही टेरिफाइंग पावर यूज करने वाला है जिसकी वजह से हम लोग गैलेक्टिक प्रिजन से निकल पाए थे, शायद मुझे इस बैटल से थोड़ा दूर चले जाना चाहिए। कहानी जाती है जैको एंड मीरस की तरफ। जैको पूछता है तो मोरो के इस एनर्जी एब्जॉर्बर मूव से बच के रहना चाहिए। मीरस रिप्लाई करता है हाँ, एंड बात बस इतनी नहीं है कि वो उस लाइफ फोर्स एनर्जी को यूज कर सकता है, रिकॉर्ड्स ये बताता है वो उसको एज एन अटैक भी यूज कर सकता है। Then हम लोग देखते हैं मोरो कोई अपनी अजीब सी टेक्निक, अजीब सा मैजिक यूज करने लगता है। बेसिकली वहां पर जो ग्राउंड होता है वो फटने लगता है एंड उसमें से लावा जैसी चीज बाहर निकलने लगती है। वेजिटा को भी ये चीज शॉकिंग लगती है। जमीन से लावा निकलने के बाद मोरो एक इवल स्माइल देता है। वेजिटा सोच में होता है कि ये किस तरह की टेक्निक है। Then हम लोग देखते हैं कि मोरो उस टेक्निक को वेजिटा पे यूज करता है। जहां पर वेजिटा खड़ा था वहीं से मोरो उस लावा को निकालता है। वो लावा सीधा हिट होता है वेजिटा को। गोकू को भी ये बात शॉकिंग लगती है कि ये किस तरह की टेक्निक है। मोरो बताता है इस मूव से मैं उस प्लेनेट की एनर्जी यूज कर रहा हूँ जिस पे हम खड़े हैं। ये मैग्नीट्यूड मेरी पावर की वजह से नहीं, खुद प्लेनेट की पावर की वजह से आ रहा है। एंड मुझे कहना पड़ेगा इस प्लेनेट नेमेक पे गजब की एनर्जी है। Then हम लोग देखते हैं एक और लावा टाइप अटैक लगता है सीधा वेजिटा को। वेजिटा खुद को संभाल ही रहा था पिछले वाले हमले से कि एक और अटैक सीधा लगता है वेजिटा पे। मोरो यहाँ पे ईवल वाली स्माइल दे रहा होता है एंड कंटिन्यूअसली वेजिटा पे अटैक कर रहा होता है कि अंटिल वेजिटा हवा में चला जाता है। वेजिटा कहता है डैम it, शायद मुझे हवा में रह के ही इसके अटैक्स को एस्केप करना पड़ेगा। गोकू वेजिटा को वार्न करता है, वेजिटा ध्यान से। हम लोग देखते हैं वो जो लावा टाइप्स अटैक होते हैं वो इवन हवा में भी अटैक करने के लिए बढ़ते हैं वेजिटा पे। अगेन वो अटैक लगता है सीधा वेजिटा के। एल्डर मोरी बैटल को देख रहे होते हैं, वो बोलते हैं जमीन पूरी फट रही है, ये किस तरह का बैटल है। आगे हम लोग देखते हैं जो लावा वेजिटा पे लगा था वो अभी पत्थर में बदल चुका होता है। जहां पर वेजिटा होता है वो उन पत्थरों को तोड़ के सीधा बढ़ता है मोरो की तरफ, बट मोरो अगेन वही लावा वाले अटैक को यूज करता है। जैसे ही वेजिटा मोरो के काफी क्लोज पहुंच जाता है, मोरो एज ए शील्ड लावा को बाहर निकालता है एंड वेजिटा पीछे ही रुक जाता है। मोरो एक दरिंदे की तरफ सीधा उस लावा की शील्ड में से बाहर देखता है वेजिटा की तरफ एंड बोलता है इसका कोई यूज नहीं, तू मुझे टच भी नहीं कर सकता। मोरो उस लावा को कंट्रोल करके अगेन एक हिट देता है वेजिटा को। अगेन वो हिट पड़ जाता है वेजिटा को, लेकिन इस बार वो हिट वेजिटा को ज्यादा डैमेज नहीं करता, वेजिटा खुद को संभाल लेता है। गोकू वेजिटा के पास आके बोलता है वेजिटा मुझे चांस लेने दे। वेजिटा बोलता है चुप करके कैरोट। ओए मोरो, तू अपनी लिमिट तक बहुत जल्दी आ जाएगा अगर तू इस अटैक को यूज करता रहा। मुझे बस तेरे अटैक्स को डॉज करना है, समझा ना। मोरो हंस के रिप्लाई करता है इस टेक्निक की कोई लिमिट नहीं है, मैं इसको प्लेनेट की लाइफ खत्म होने तक यूज कर सकता हूँ। वेजिटा शॉक में बोलता है ये नहीं हो सकता, डैम it, अगर मैं इसके क्लोज नहीं जा पाया तो मैं इसे नहीं हरा पाऊंगा एंड पावर अप किए बिना मैं हारने वाली साइड पे हूँ। मोरो कहता है हार मान रहा है, कितनी अच्छी बात है। वेजिटा बोलता है मुझे एटलीस्ट एक चीज बता, तू किस चीज के पीछे है, प्लेनेट नेमेक पे क्यों आया है। मोरो रिप्लाई करता है मरने वाले इंसान के पास ऐसी इन्फॉर्मेशन का क्या काम। वेजिटा बोलता है अगर तेरे असली गोल को देखा जाए तेरे लिए अच्छा यही होगा कि तू हमें ना मारे। मोरो रिप्लाई करता है अपनी लाइफ की भीख मांग रहा है, गैलेक्टिक पेट्रोल कितना नीचे गिर गया, वैसे तुझे इस प्लेनेट के बारे में मुझसे ज्यादा पता है ना, एंड अगर तू बताने में कोऑपरेट करे तो तुझे बता दूं मैं यहाँ ड्रैगन बॉल्स के पीछे आया हूँ। वेजिटा कहता है सोचा ही था। मोरो आगे बोलता है मुझे पता है कि सातों बॉल्स को गैदर करना होता है, तुझे इस बारे में कुछ पता है क्या। वेजिटा रिप्लाई करता है माफ कर पर मुझे ऐसा कुछ नहीं पता। मोरो बोलता है जैसा सोचा था तेरी लाइफ की कोई वैल्यू नहीं। ऐसा बोल के मोरो वही लावा वाला अटैक यूज करने लगता है वेजिटा पे, पर वेजिटा को इस बार देख के ऐसा लग रहा था कि वेजिटा रेडी था उस अटैक के लिए। वेजिटा अपने हाथ में की ब्लास्ट बनाता है एंड सीधा उस लावा पे हिट करता है। वेजिटा कंटिन्यूअसली अटैक करता रहता है उस लावा पे अपने की ब्लास्ट से एंड फाइनली इस बार वो लावा वेजिटा को टच नहीं कर पाता। पर मोरो इस बार रेडी था, उसने दूसरा अटैक प्रिपेयर करके रखा था। मोरो सीधा वेजिटा के पीछे आ जाता है। वेजिटा लास्ट सेकंड पे नोटिस करता है कि मोरो उसके पीछे आ चुका है। मोरो अगेन उसी लावा से अटैक करता है वेजिटा पे। वेजिटा बेयरली अपने दोनों हाथों से उस अटैक को ब्लॉक करता रहता है। मोरो हंस रहा था वेजिटा पे, कंटिन्यूअसली उस अटैक को पुश करता जा रहा था वेजिटा पे एंड वेजिटा कंटिन्यूअसली उस अटैक को ब्लॉक करता जा रहा था। वेजिटा पूछता है मुझे बता तेरी विश क्या है, जितनी पावर तेरे पास है क्या वो इनफ नहीं है? मोरो कहता है नहीं, मेरी फुल पावर के सामने तू बस एक कीड़ा है और ये प्लेनेट मेरा खाना, पर वो पावर अभी मुझसे बहुत दूर है बिकॉज मेरी एंडलेस पावर एक छोटे से कमरे में कैद होने की वजह से बहुत बुरी स्टेट में है। वेजिटा बोलता है समझ गया, मतलब तेरी विश यही होगी कि तुझे तेरी फुल स्ट्रेंथ वापस मिल जाए। मोरो कहता है सही कहा। देन वेजिटा हंस के बोलता है सच में तू सड़ी हुई गंदगी है और तेरी जैसी गंदगी को खत्म करना ही चाहिए। मोरो इस बात को सुन के स्टंड रह जाता है। देन वेजिटा पावर अप करने लगता है करने लगता है मैसिव स्केल पे एक लेवल ऊपर जाने के लिए। एंड ये वाला मेरा फेवरेट सीन है, जिस तरह से वेजिटा ट्रांसफॉर्म हो रहा है सुपर सायन गॉड से सुपर सायन ब्लू में, वो सच में प्राइसलेस है। And guys finally Vegeta transform हो जाता है सुपर सायन ब्लू में एंड मोरो की ये लावा वाली ट्रिक अब वेजिटा पे काम नहीं करने वाली। एंड गाइस एपिसोड नंबर सिक्स यहाँ पर आके खत्म हो जाता है। अगेन गाइस बहुत ही अमेजिंग चैप्टर था, जिस तरह से वेजिटा सुपर सायन गॉड में था स्टार्टिंग में एंड मोरो अपना न्यू मैजिक लेके आया जो उसको लाना भी था, वरना वेजिटा उसको हलाल करके उसकी बिरयानी बना के खा भी जाता। इस न्यू मैजिक को लाने के बाद मोरो ने काफी सारे हिट दिए वेजिटा को, वेजिटा ने काफी सारे हिट खाए भी, बट मेरे को ऐसा लग रहा था कि वेजिटा उन हिट को जानबूझ के खा रहा था बिकॉज उसको मोरो का ट्रू इंटेंशन जानना था। एंड फाइनली जैसे ही वेजिटा को मोरो का ट्रू इंटेंशन पता पड़ा, वेजिटा सीधा ट्रांसफॉर्म हो गया सुपर सायन ब्लू के अंदर बिकॉज उसको मोरो की चटनी बनानी थी। अभी मोरो काफी टाइम से बकबक कर रहा था, उसका मुंह बंद करना था। एंड गाइस यहाँ पर एक और चीज मैं आप सब लोग के साथ शेयर करना चाहूंगा, शायद आप सभी ने ये चीज नोटिस नहीं की होगी। पहले मोरो सुपर सायन वेजिटा से ही फाइट कर पा रहा था, लेकिन धीरे धीरे वो सुपर सायन गॉड वेजिटा से भी फाइट करने लगा। एंड अभी वेजिटा ट्रांसफॉर्म हो चुका है सुपर सायन ब्लू में, तो क्या Moro super Saiyan blue Vegeta से भी फाइट करने लगेगा? I mean to से मोरो धीरे धीरे डेवलप कर रहा है, उसकी पावर वापस आ रही है, ऐसा मुझे लग रहा है। या फिर शायद बात कुछ और है, शायद मोरो की पावर वापस नहीं आ रही, शायद उसको पावर कहीं से मिल रही है। पावर तो उसको मिल रही है, वरना वेजिटा अभी तक उसकी चटनी बना चुका होता, वो सुपर सायन गॉड वेजिटा के सामने टिक नहीं पा रहा था। फिलहाल गाइस आप सभी लोग बताइए, आप सभी को क्या लगता है, क्या वेजिटा सुपर सायन ब्लू में जाने के बाद मोरो की बत्ती गुल करने वाला है या फिर मोरो के पास कोई ना कोई अभी ऐसा अटैक है जिससे वो कमबैक कर सकता है? आज की वीडियो में बस इतना ही था। कि सब आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल करिए सब्सक्राइब। वीडियो में till then be good guys.